नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, मैं आज आपको बताना चाहता हूं कि हम अपने आईफोन में यहाँ की बोर्ड जो है इसमें वाइब्रेशन कैसे ऑन कर सकते हैं। जैसे देखिए दोस्तों, वाइब्रेशन एंड साउंड कैसे हम कर सकते हैं। जैसे आ, मैं अपना नाम लिखता हूँ, देखिए अभी यहाँ पे वाइब्रेशन कैसे आप साउंड और वाइब्रेशन में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे वाइब्रेशन भी रखना हो की में और साउंड भी रखना हो तो तो इसके लिए सबसे पहले दोस्तों आपने अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है। यहाँ सेटिंग है, ये सेटिंग, और फ्रेंड्स उसके बाद आपने जाना है साउंड एंड हैप्टिक्स में। आ, इसके बाद फ्रेंड्स आपने क्या करना है, ध्यान से देखना है दोस्तों वीडियो। आ, ये एक तो सिस्टम हैप्टिक्स को यहाँ आपने ऑन करना है जिनका ऑफ होगा तो, और सेकंड तो फ्रेंड्स यहाँ keyboard फीडबैक। अब आप यहाँ हैप्टिक को ऑन कर लो और यहाँ पे साउंड को अगर साउंड करना चाहते हैं, जैसे अपने कीबोर्ड के बटन से साउंड प्रोड्यूस करवाना चाहते हैं तो साउंड में रखिए। अगर आपने साउंड के साथ हैप्टिक में, हैप्टिक का मतलब है कि आपने कीबोर्ड में वाइब्रेशन भी चाहते हो आप अपने कीबोर्ड में, तो हैप्टिक को ऑन करके रखना। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि साउंड को बंद कर दीजिए, अगर कीबोर्ड को वाइब्रेशन में रखना चाहते हो तो सिर्फ हैप्टिक को ऑन रखिए, अगर बोथ को करना तो बोथ को कर दीजिए। तो फ्रेंड्स इसी के साथ वीडियो ख़त्म होती है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं छोटी-छोटी ट्रिक्स लाता रहता हूँ अपने फ़ोन में। Thank you.